तो चलिए दोस्तों, आज हम बनाते हैं बिरयानी के लिए चावल कैसे तैयार करें तो हम आपको वीडियो में बताएंगे। वीडियो में लास्ट तक बने रहें, बहुत ही इजी प्रोसेस है और बहुत ही फास्ट बनने वाला है। तो यहाँ पे देख सकते हैं चावल को हमने वॉश कर लिया है और चावल वॉश करने के बाद यहाँ पे हम पानी को हीट कर रखे हैं, यानी ये दो लीटर पानी है और हमारा चावल जो है वन के जी है। यहाँ पे ले चुके हैं हम सस्पेन को और इसको हीट करेंगे। हीट करने के बाद इसमें घी या रिफाइन ऑयल इसमें यूज़ करेंगे। जो आप खाने में यूज़ कर रहे हैं वो आप इसमें तेल को ऐड कर सकते हैं, यानी पचास ग्राम हम इसमें रिफाइन को यूज़ किए हैं। और उसके बाद थोड़े से खड़े गरम मसाले और ये जो सहजीरा है और दो तीन तेज़पात यहाँ पे आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे हम एक ही तेज़पात को यूज़ किए हैं। उसके बाद जब ये ब्राउन हो जाए तो इसमें डायरेक्ट हम चावल को डाल लेंगे। तो आप कोई भी चावल यूज़ कर सकते हैं, जो आप खाने में यूज़ करते हो वो चावल यूज़ कर सकते हैं। और इसकी भुनाई कर लेंगे, यानी आपको डेढ़ से दो मिनट तक इसको भूनना है, आपको ज़्यादा नहीं भूनना है, लॉन्ग टाइम नहीं भूनना है। और यहाँ पे भूनने के बाद आप देख सकते हैं अब इसमें ये जो बॉम्बे बिरयानी मसाला है शान कंपनी का, इसमें से हम इसमें दो चम्मच यूज़ करेंगे। आपको दो चम्मच बिरयानी मसाले में से ऐड कर लेना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं हम उस मसाले में से इसमें ऐड कर रहे हैं, यानी दो चम्मच हम कंप्लीट इसमें डाल चुके हैं। अब इसको मिक्स कर लेंगे हम और मिक्स करने के बाद इसको यानी भून लेंगे। आपको फिर से एक डेढ़ मिनट तक भून लेना है, यानी पूरा भूनना है आपको, ज़्यादा टाइट एकदम नहीं से भूनना है। अब हम इसमें गर्म किया हुआ पानी को यूज़ करेंगे, मतलब इसमें हम डाल देंगे। तो अगर आपको पानी का अंदाज़ा ना लगे तो मैं बता दूं कि चावल से आपको डेढ़ इंच ऊपर पानी को डालना है, उससे आपको कम और उससे ज़्यादा नहीं करना। तो यहाँ पे हम इसको मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद क्या है कि इसमें आप देख सकते हैं मिक्स कर चुके हैं अच्छे से। अब इसमें हम स्वाद अनुसार नमक ले लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों कि इसमें हम नमक भी यूज़ कर लिए हैं और इसको मिक्स करेंगे। अब मिक्स करने के बाद हम इसमें पाँच एम एल तक केवड़ा जल यूज़ करेंगे। आप देख सकते हैं ये जो पानी होता है बॉटल वाला केवड़ा जल, इसमें से हम पाँच एम एल तक यूज़ करेंगे, आपको ज़्यादा नहीं लेना है। वन के जी में आपको पाँच एम एल यूज़ करना है। उसके बाद इसको मिक्स कर लेंगे और इसको पकने देंगे। पकने आप इसको ढक्कन अब बंद कर दिया। ढक्कन बंद करने के बाद आपको बीच बीच में चलाता रहना है, यानी आपको ये फाइनली बारह मिनट में कंप्लीट हो जाएगा। ये चावल जो है बिरयानी वाला राइस जो है ये आपको बारह मिनट में फाइनली कंप्लीट हो जाएगा। आपको ज़्यादा टाइम टाइम नहीं लगेगा, आपको पूरा टाइम पंद्रह मिनट का लगेगा पूरा फुल प्रोसेस, क्योंकि पंद्रह मिनट में ये फटाफट रेडी हो जाता है। तो यहाँ पे जो है फिफ्टी परसेंट हमारा चावल पक चुका है। फिफ्टी परसेंट के बाद हम इसमें नींबू निचोड़ लेंगे ताकि जो है हमारा चावल है जो अलग अलग दिखाई दे और इसकी जो ये लस्सी जो आ जाता है कभी कभार तो वो ना है, पूरा चावल अलग अलग दिखाई देगा नींबू डालने की वजह से, क्योंकि लेमन इसमें लाजमी आपको चाहिए अगर पुलाव बना रहे हैं तो या बिरयानी के लिए राइस तैयार कर रहे हैं तो आप चावल यूज़ करने में आपको चाहिए वो। उसके बाद हम मीडियम फ्लेम कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पे आपको छः सात मिनट तक फिर से पकाना है। यानी फाइनली जो है हमारा चावल रेडी हो चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा चावल जो है फाइनली रेडी हो चुका है। अब इसमें सिर्फ क्या करना है कि हमें गोश्त को रेडी करना है, चिकन हो या बीफ हो या मटन हो, उसको रेडी करने के बाद इसकी सजावट कंप्लीट करेंगे। फिर चूल्हा पे इसको रख देंगे पाँच मिनट के लिए। फिर ये।